Hello students, welcome to MDPS Staying at Home Study Program. This is the lecture of third class of Social Science subject. And today we start our third chapter Rotation and Revolution. आज क्या हम रोटेशन एंड रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे। We know that the solar system consists of the sun and the eight planets along with their moons. हमारे सोलर सिस्टम में क्या क्या होता है? सन, एट प्लैनेट्स जिनके बारे में आपने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था, अलॉन्ग विद their moons और उनके मून्स, इन सबसे क्या बनता है? हमारा सोलर सिस्टम बनता है। Let us now understand the movement of these planets in the solar system. जो ये एट प्लैनेट्स हैं इनका हमारे सोलर सिस्टम में कैसे वो मूव करते हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। Have you ever played with the top? कभी आप क्या टॉप के साथ खेले हैं जैसे ये बच्चा खेल रहा है? How does a top move? ये टॉप कैसा कैसे मूव करता है? A top spins and also move around on the floor. ये क्या स्पिन करता है तो घूमता है ऐसे गोल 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 घूमता है अपनी दूरी के दुआले, और कैसे इधर उधर घूमता घूमता इधर चल जाता है, फिर इधर चल जाता है, ऐसे घूमता है ना ये। That is the exactly the way all planets move in the solar system. ऐसे क्या है हमारे प्लैनेट्स हमारे सोलर सिस्टम में मूव करते हैं, लेकिन उनमें क्या है वन डिफरेंस है। The only difference that the top does not have a fixed path of movement. इनमें क्या डिफरेंस है कि वो जो टॉप है उसका कोई फिक्स पैथ नहीं है कि जहाँ से ये एक बार घूमा अगली नेक्स्ट टाइम भी वो वहीं से ही घूमेगा, जैसे एक पैथ में ही घूमता रहेगा, इसका कोई फिक्स पैथ नहीं है। कभी तो वो इस ऐसे घूमेगा, कभी इस साइड चल जाएगा, कभी इस साइड चल जाएगा, ऐसे घूमता घूमता। But the planets move on their fixed path called orbit. जो हमारे फिक्स पैथ में घूमते हैं उसे क्या कहते हैं हम? ऑर्बिट कहते हैं। जैसे ये सन जो अर्थ ऐसे घूमती है इसके अराउंड, वो क्या है फिक्स पैथ में ही घूमेगी। ऐसा नहीं है कभी इस इस पैथ पे घूमेगी और कभी इस पैथ में घूमेगी, कभी इस पैथ में, नहीं, वो एक ही फिक्स पैथ में उसके अराउंड अराउंड घूमेगी। उससे हम क्या कहते हैं? ऑर्बिट कहते हैं, जिसमें ये घूमती है। Rotation. Each planet spins like a top on its axis. सभी प्लैनेट्स क्या है टॉप की तरह अपने एक्सिस पर घूमते हैं, अपनी दूरी के दुआले घूमती हैं।
An axis is an imaginary line passing through the centre of the planet. Axis क्या होता है? एक इमेजिनरी लाइन होती है जो प्लेनेट के हम सेंटर में से एक लगा लेते हैं, उसे क्या कहते हैं? एक्सिस कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं हम? धुरी भी कहते हैं। सो, जैसे ये एक्सिस है, अर्थ का एक्सिस है, जो, जो बीच में हमने लाइन लगा ली, तो ये ऐसे क्या है, घूमती, ऐसे घूमती है इस एक्सिस के दुआले, ऐसे बार बार ऐसे दिन में घूमती रहती है। वन राउंड कितने टाइम में लगाती है? ट्वेंटी फोर आवर्स में। ऐसे ये क्या है, घूमती रहती है, जिसे हम रोटेशन कहते हैं। The two end points of the axis are called poles. जो एक्सिस के एंड पॉइंट है, जैसे ये ऊपर और नीचे, इसे क्या कहते हैं हम? पोल्स कहते हैं। There are two poles, the north pole and the south pole. ऊपर जो होता है उसे क्या कहते हैं हम? नॉर्थ पोल, एंड नीचे जो होता है उसे क्या कहते हैं हम? South pole. The axis of the earth is tilted at an angle. Earth का जो एक्सिस है वो क्या है? टिल्टेड है, झुका हुआ है। टिल्टेड मीन झुका हुआ है। एट एन एंगल, एक एंगल पर वो झुका हुआ है। ऐसे देखो ये झुका हुआ है ना थोड़ा, ऐसा तो नहीं है कि ये बिल्कुल ऐसे सीधा है, ऐसे सीधा नहीं है ना ये। The spinning movement of the planet on its own axis is called rotation. जब कोई प्लेनेट अपनी धुरी के दुआले घूमता है, एक्सिस के दुआले घूमता है, उसे क्या कहते हैं हम? रोटेशन कहते हैं। This sun is in a fixed position in the solar system. Sun क्या है? एक फिक्स्ड पोजीशन पर है हमारे सोलर सिस्टम में। As we know the earth revolves around the sun and its it also rotates on its axis. जैसे हम जानते हैं कि हमारी धरती है जो, वो क्या है, सन के अराउंड घूमती है। And it also rotates on its axis, और ये क्या है, अपनी धुरी के दुआले भी घूमती है। टू टाइप से घूमती है, एक तो क्या है सन के अराउंड घूमती है, सेकंड क्या है वो अपनी एक्सिस, अपनी धुरी के दुआले भी घूमती है, जैसे टॉप घूम रहा था। The rotation of the earth causes day and night. जब ये अपनी धुरी के दुआले घूमती है उस उसी वजह से क्या बनते हैं, डे एंड नाइट बनते हैं।
Let us understand this process of day and night by doing an activity. इस प्रोसेस को हम वन एक्टिविटी से समझेंगे कि डे एंड नाइट कैसे बनते हैं। Take a torch and a ball. आपने क्या एक टॉर्च लेनी है, एक बॉल लेनी है। Now rotate the ball in front of the torch just like the earth rotates around the sun. हमने उस बॉल को ऐसे रोटेट कराना है, घुमाना है, जैसे वो अर्थ क्या है, सन के अराउंड घूम रही हो। We see that the portion of the ball which is in front of the torch, जो टॉर्च के सामने होगा बॉल का पोर्शन, वो क्या है, रिसीव्स द लाइट. वहाँ पे क्या लाइट पड़ेगी। जो जैसे यहाँ पे देखो, जो बॉल सामने है ना टॉर्च के इस साइड से यहाँ पे लाइट पड़ रही है, जो सामने वहाँ पे लाइट पड़ेगी और बैक साइड क्या लाइट नहीं पड़ेगी। The other portion of remains in a dark, जहाँ पे लाइट नहीं पड़ेगी वहाँ पे क्या होगा, डार्क रहेगा, अंधेरा हो जाएगा वहाँ पे। ऐसे ही हमारे अर्थ के साथ होता है। जिस साइड से सन, जो साइड अर्थ की सन के सामने होगी, जैसे यहाँ पे सन है, जो साइड यहाँ, ये क्या है सन और ये है अर्थ, जो साइड अर्थ की सन के सामने होगी वहाँ पे क्या है लाइट पड़ेगी, यहाँ पे हाफ पे लाइट पड़ेगी, और जिस साइड लाइट नहीं पड़ेगी वहाँ पे क्या हो जाएगा, अंधेरा अंधेरा हो जाएगा ना, डार्क हो जाएगा। तो उस साइड क्या हो जाएगा, डार्क हो जाएगा। जिस साइड लाइट पड़ रही होगी वहाँ पे क्या होगा, डे होगा। जिस साइड लाइट नहीं पड़ रही होगी वहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइट होगी। फिर वो क्या है, धीरे धीरे रोटेट करेगी, जो डार्क साइड है वो क्या है आगे आ जाएगी सन की ओर, जो लाइट वाली साइड थी वो पीछे चल जाएगी, वहाँ पे क्या हो जाता है फिर डार्क। ऐसे क्या है डे एंड नाइट बनते हैं। This is what happened, what happens when the earth rotates. The half of the earth facing the sun receives its light. जो हाफ अर्थ का हाफ है ना वो क्या है सन को फेस कर रहा होगा, सन के सामने होगा, वहाँ पे क्या है लाइट पड़ रही है। But the other half does not receive any light, but आधी पर क्या है कुछ भी लाइट नहीं पड़ेगी। सो इट्स रिमेन्स डार्क, वहाँ पे क्या होगा, अंधेरा होगा। एज द अर्थ रोटेट्स, जब अर्थ फिर से रोटेट करेगी, the part of the earth facing the sun towards sun away, the part of the earth facing the sun turns away from the sun. जो पहले सन के सामने था वो क्या हो जाएगा, टर्न कर जाएगा, वो क्या पीछे चल जाएगा। जो पीछे डार्क वाला था ना वो आगे आ जाएगा। While the part which is away from the sun, टर्न्स टुवर्ड्स the sun, वो क्या है, सामने आ जाएगा सन के। The half of the earth facing the sun, जो क्या है सन को फेस कर रही होगी जिस साइड अर्थ की, हैज डे, वहाँ पे क्या है, डे रहेगा। And the other half which is away from the sun, जो सन की लाइट को नहीं फेस कर रहा है वहाँ पे क्या है, नाइट हो जाएगी, हैज नाइट, वहाँ पे नाइट हो जाएगी। That is how we have day and night, ऐसे ही है क्या डे एंड नाइट बनते हैं। सो, आज हमने क्या रोटेशन के बारे में पढ़ा। सो नेक्स्ट चैप नेक्स्ट लेक्चर में हम रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे। So thank you to our students.